हेलो दोस्तों अगर आप Bird Slower हैं और आप चाहते हैं कि आपके घर में Birds आएं तो मैं आपको एक बहुती आसान तरीका बता देता हूँ आपको सिर्फ Amazon से दो चीजे order करनी है पहली चीज जो आपको order करनी है वो है bird feeder और दूसरी चीज जो आपको order करनी है वो है bird seeds ये दोनों चीजे आपको easily Amazon में मिल जाएंगी आप देख सकते हैं इस bird feeder में bird के seeds डालना बहुत ही आसान है हमने nature forever के bird seeds मंगवाए हैं ये 900 ग्राम का पैकेट लगभग 200 रुपए का Amazon में मिल जाता है ये वाले seeds हम लगभग 2 महीने से birds को खिला रहे हैं इन seeds की खासियत ये है कि ये all life stages bird seeds हैं इसका मतलब ये हुआ कि छोटी से लेके बड़ी चिडिया भी इस बीच को खाके अराम से पचा सकती है इस packet के अंदर बाजरा, अलस की मक्का और भी कई तरह के बीच मिले हुए हैं जो कि कई तरह की birds को और pigeons को बहुत ही अच्छे लगते हैं कब उदर भी ये बीच पसंद करते हैं और हाँ आप parrot को भी ये बीच खिला सकते हैं ये bird seeds 900 ग्राम के packet में आते हैं और इस packet से ये bird feeder पूरा भर जाता है आप इस bird feeder क तो कहीं पर टांग भी सकते हैं और जमीन पर भी रख सकते हैं अब हम bird feeder को जमीन में रख देते हैं अब आप देखिएगा हमारी balcony में कैसे birds आती हैं bird feeding को आप अपनी hobby भी बना सकते हैं इस hobby का फाइदा ये है कि bird feeding से आपके घर के आसपास की birds की health अच्छी रहेगी और घर म से भी रहात मिलती है आप अपने बच्चों में भी ये hobby डेवलप कर सकते हैं इससे आपके बच्चे bird feeding और bird watching में busy रहेंगे और उनके अंदर दूसरों की care करने की भावना भी डेवलप होगी दोस्तों पक्षियों के लिए feeder लगाना धहती से जुनने और घर में अराम से बै birds की मदद करना चाहते हैं तो अपने घर में bird feeder और bird seeds मंगवा के birds की मदद कर सकते हैं वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like कर दीजे और चैनल को subscribe कर लीजे